नमस्कार दोस्तों मैं शुर्दन तुई स्वागत होता हूं तब आपके अपने चैन्ज वेले ब्राड़कास्ट में दोस्तों जैसा कि आप जानता है कि आम बजट 2022-23 में घोषणा के बाद वाराणसी से कोलकाता के बीच समया आपको यहीं बताओं कि आखिर यहीं वाराणसी से होके कहां तक चलेगी और इसका रूट क्या होगा यह कब तक चलेगी इसका भूमी अधिग्राण कब तक शुरू होगा और भी ऐसी से जूड़ी कई आहम जानकारी आपको आज किस वीडियो में जानने को लेंग इसलिए द बाद वाराणसी से कोलकता के हावडा के बीच सेमी हाइस्पीड चलाने की यूजना को पंक लग गए हैं दोस्तों चार वर्ष पूर्व बनारस के मड़वा डी स्टेशन से हावडा तक बंदाए भारत एक्सप्रेस चलाने के कवाई शुरू हो गई थी और तो इस संदर मे पुर्वत्तर रेल्वे वाराणसी प्रशाशन की योर से एक प्रस्ताव हैड़कॉर्टर भीजा गया था और उस दोरन अपरिहार ये कारणों से इस दिशा में कोई निर्ड़ा नहीं लिया जा सका था हलागे दोस्तों आम बजट में 400 समी हाइस्पीड ट्रेन रूर्शों के अंदर तैयार करने घोशना के बाद वाराणसी हावड़ा बंदे भायरत एक्सप्रेस की योजना पाइपलाइन से जल्दी बाहर निकलेगी दोस्तों विभागे सुत्रों के अनुसार बनारसी स्टेशन से गोरकपूर को भी एक समी हाइस्पीड ट्रेन चलाने का प्रस्ताव है दोस्तों गौर्द अलाइब की 15 अगस्त को सतंतुता दीवस समारो के दौरान प्रधान मंत्री ने 75 सप्ता में 75 बंदे भायरत एक्सप्रेस चलाने का एलान किया था महीं गत 23 सितंबर कुवाराटसी के दोरे पर आये रेल मंत्री अश्विनी वैशनव ने भी बंदे भायरत एक्सप्रेस में कोच निर्मार के बाबर टेंडर जार्नी करने की बात कही थी और दोस्तों रेल बजट में घोशित 400 बंदे भायरत एक्सप्रेस आधुनीक फीचरों से लैस होगी से आत्रियों के सफर को सुविधा जनक बनाया जागा दोस्तों रेलवे के राय बलेली समित विभिन आईसी एफ कोच फैक्टरी में कोच को तयार किया जाएगा और सु अप्रेल 2022 में ट्रायल रन कर आए जाएगा दोस्तों अगस्प सितंबर तक यह कई चरणों में चलाए जाएंगी पहले संसकरान विस संचालित देश की पहली समयाइस पी ट्रेन वाराट से नहीं दिल्ली और नहीं दिल्ली से कटरा के बीच चलाए जा रही है तो द तरके जाहिन जाए भारत बने मादर है